नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल शास्त्री स्वागत करता हूं आपका। बहुत ही सरल तरीके से कम शब्दों में आज हम चर्चा करेंगे कर्क लगन के ऊपर। और कर्क लगन में हम चर्चा करेंगे कि कर्क लगन के अंदर हम कैसे देखें या कर्क लगन वाले को कैसे पता चले कि कब उसका विवाह का योग बन रहा है। और विवाह की दृष्टि से भी ये बहुत महत्वपूर्ण है। अगर कर्क लगन के अंदर विवाह का सुख है या वैवाहिक जीवन में कोई दिक्कत है, विवाह कब होगा, किसकी दशा अंतर्दशा में होगा और कौन से वो ग्रह हैं जिसकी दशा अंतर्दशा प्रत्यंतरदशा में विवाह का योग होगा, इसी के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूं। सरल तरीके से कम शब्दों में हम चर्चा करेंगे कर्क लगन के अंदर विवाह योग के बारे में। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं, ये जो पहला भाव है ये आपको लगन को दर्शाता है, तो ये कर्क लगन की कुंडली हुई। हालांकि जब हम विवाह करते हैं तो उसमें चंद्र राशि का भी बहुत महत्व होता है, पर यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ लगन के माध्यम से क्या महत्वपूर्ण है, ये ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो लगन में चार, तो कर्क लगन की एक कुंडली हुई। अब आप ये देख लीजिए, जो सप्तम भाव है वो आपके वैवाहिक जीवन की दृष्टि को, वैवाहिक जीवन को दर्शाता है। तो जो सातवें भाव का जो स्वामी है उसकी एक अहम भूमिका निभाती, एक अहम भूमिका होती है आपकी marriage life में। तो सबसे पहले आप देखिए कर्क लगन को कैसे जाने, अगर लगन में चार है तो कर्क लगन हुई। फिर सप्तम भाव को देखिए, सप्तम भाव के स्वामी को देखिए, गुरु और शुक्र को देखिए, इन चीजों को देखिए, और सप्तम भाव में कौन सा ग्रह है इसको देखिए। ये चार चीजें आपको देखनी है। इसका मतलब ये है, जैसे आप जानते हैं पहला भाव आपका स्वास्थ्य का होता है, दूसरा भाव धन का होता है, तीसरा आपके पराक्रम को दर्शाता है, चौथा भाव जिंदगी के अंदर सुख को दर्शाता है, पांचवा भाव संतान को, छठा भाव रोग को, सातवां भाव विवाह को, और आठवां भाव आपके आकस्मिक परेशानी को, नवम भाव जो है भाग्य को, दसम भाव रोजगार को, ग्यारहवां भाव लाभ और बारहवां भाव हानि को। सिंपल एक रूप से एक वर्ड में अगर मैं बात करूं तो जो सातवां भाव है वैवाहिक जीवन की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, तो इसको आपको देखना है। तो जो सातवां भाव है, अगर ये भाव बहुत अच्छा है, इसमें अच्छे ग्रह हैं और सातवें भाव के स्वामी की स्थिति बहुत अच्छी है, तो आपका वैवाहिक जीवन बहुत अच्छा होगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और सातवें भाव अगर खराब है, सातवें भाव की स्थिति ठीक नहीं है, तो विवाह में डिले होगा, विवाह में दिक्कत होगी। अब अपने मूल मूल क्वेश्चन पे आता हूं कि कब विवाह होगा, किस ग्रह में होगा। तो सबसे पहले देखिए सातवें भाव में क्या लिखा है, दस, दस नंबर की राशि पड़ी है। दस के स्वामी होते हैं शनिदेव। तो शनि की दशा अंतर्दशा में आपके विवाह के योग बनेंगे। इसका प्लेसमेंट कैसा है, नीच के हैं, ये दूसरा स्टेप है जिसमें आपको समझाने जा रहा हूं। फिलहाल पहले स्टेप में आप समझिए, एक ग्रह बनता है शनिदेव, जिसमें आपकी दशा अंतर्दशा में आपके विवाह के योग बनेंगे। दूसरा, सप्तम भाव में कौन सा ग्रह है, सप्तम भाव में मंगल है। सप्तम भाव जो विराजमान है सातवें भाव में वो मंगल है।
उसकी दशा अंतर्दशा में भी आपके शादी के योग बनेंगे। अगर स्त्री की कुंडली है तो गुरु की दशा अंतर्दशा में शादी के योग बनेंगे। अगर पुरुष की कुंडली है तो उसमें शुक्र की दशा अंतर्दशा में शादी के योग बनेंगे। हालांकि गुरु और शुक्र दोनों की ही स्थिति, दोनों की दशा अंतर्दशा में स्थिति में विवाह के योग बनते हैं, पर पुरुष की कुंडली है तो शुक्र और स्त्री की कुंडली है तो गुरु देखें। अब मैं आगे चलता हूं। इन कुंडली के अंदर सबसे अच्छा ग्रह देखिए जिसकी दशा अंतर्दशा में और प्रबल योग बनेंगे। तो आप देखिए, अगर आप सातवें भाव का स्वामी जो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है शनि नीच का हो गया, तो सातवें भाव के स्वामी में विवाह होना चाहिए, पर नीच का होने के कारण विवाह में डिले करेगा या दिक्कत पैदा करेगा, तो शनि को छोड़ दीजिए। अब मंगल की स्थिति देखिए, दसवें भाव में मंगल मांगलिक योग तो बना रहा है पर ऊंच का हो गया, ऊंच का ग्रह बहुत अच्छा, तो मंगल की दशा में प्रबल योग बनेंगे विवाह के। अब गुरु की स्थिति देखिए, गुरु भी ऊंच का हो गया, जो स्त्री की कुंडली है और गुरु ऊंच का हो गया तो गुरु की दशा में प्रबल योग बनते हैं। शुक्र भी ऊंच का, शुक्र भी बहुत अच्छा है, शुक्र की दशा अंतर्दशा में भी अच्छे योग बनते हैं। तो इनमें से अगर हम शनि को हटा दें, गुरु, शुक्र और मंगल, इनमें से किसी भी ग्रह की अगर दशा चल रही है तो विवाह के योग हैं। और ऐसे में किसी दूर, जैसे अंतर्दशा भी किसी इन्हीं ग्रह की हो जाए, या सपोज करें गुरु की दशा है और उसमें अंतर्दशा शुक्र और मंगल के हो जाए तो और प्रबल योग बन जाएंगे। और, और डेप्थ में समझना हो, गुरु की दशा है और शुक्र का सपोज करो अंतर चल जाए और उसमें मंगल का प्रत्यंतर चला जाए, तो निश्चित रूप से आप समझें कि विवाह के और ज्यादा अच्छे योग बन जाएंगे पूर्ण रूप से। तो इनकी दशा अंतर्दशा में आप समझ सकते हैं कि विवाह के योग होंगे। अच्छा विवाह हो उसके लिए क्या करना चाहिए, और अच्छे पर तो सप्तम भाव के जो स्वामी हैं उसके उपाय करने चाहिए। तो इस स्थिति में शनिवार के दिन शाम को सरसों का तेल का दान करना चाहिए, शनि के बीज मंत्र करना चाहिए, शनि के लिए सात मुखी रुद्राक्ष धारण करें, नीलम कभी ना पहने। ये सिर्फ मैं कर्क लगन का एग्जाम्पल ले रहा हूं। हर लगन के अंदर अलग अलग ग्रह को अलग अलग रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाती है। ये सिर्फ कर्क लगन के बारे में मैंने बताया। अगर सप्तम इसकी स्थिति बहुत अच्छी है तो फिर तो और अच्छा है, फिर तो कोई दिक्कत नहीं है, किसी भी प्रकार की कोई परेशानी नहीं होगी। तो दोस्तों बहुत ही सरल तरीके से कम शब्दों में मैंने बताने की कोशिश करी कि अगर आप कर्क लगन के हैं किस स्थिति में आपका विवाह हो सकता है और किन ग्रहों की दशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतरदशा में विवाह के योग बनेंगे। क्योंकि बहुत सारे लोग अक्सर पूछते हैं कि सर हमारा शादी का योग कब होगा, तो मैंने आपके लिए ये वीडियो बनाई। आप भी अगर कर्क लगन के हैं या ज्योतिष सीखना चाहते हैं तो इसके माध्यम से आप बहुत कुछ सीख सकते हैं। तो धन्यवाद मित्रों, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।